G S Singh institute of pharmacy, Parasarai, Dhondi, Laharpur road, sitapur. सत्र 2023-24 के लिए प्रवेश प्रारंभ। D pharm, B pharm, PG diploma in journalism and mass communication, PG diploma in computer application.
नमस्कार, आप देख रहे हैं eye india और मैं हूँ डॉक्टर पंकज सिंह गौर। उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ और मध्य प्रदेश की शिवराज चौहान की सरकार में दो महिला अधिकारी इन दिनों चर्चा के केंद्र बिंदु में हैं। योगी राज की महिला अधिकारी पर पति को छोड़कर दूसरे अफसर के साथ प्रेम संबंध होने के गंभीर आरोप हैं। तो शिवराज के राज वाली सरकार में एक महिला अधिकारी ने SDM के पद से इसलिए इस्तीफा दे दिया क्योंकि उसे अपने घर के गृह प्रवेश में भाग लेने के लिए छुट्टी की अनुमति नहीं मिली और सर्वधर्म शांति सम्मेलन आयोजित करने का परमिशन नहीं मिला। नौकरशाही में यह दोनों घटनाएँ जहाँ चर्चा का विषय हैं, वहीं राजनीतिक गलियारों में विपक्षी दल इसे लेकर भाजपा सरकारों को घेरने की तैयारी कर रहे हैं। बात पहले मध्य प्रदेश के उस महिला SDM की कर लेते हैं जिसने अपने पद से इस्तीफा देकर शिवराज चौहान की सरकार को घेरने का मौका विपक्षी कांग्रेस के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ को दे दिया है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के छतरपुर के लवकुश नगर की SDM निशा बांगरे ने प्रमुख सचिव गृह को संबोधित अपना इस्तीफा भेजकर तहलका मचा दिया। निशा बांगरे के मुताबिक 25 जून 2023 को बैतूल के अमला में गमन मलिक फाउंडेशन द्वारा एक सर्वधर्म शांति सम्मेलन का आयोजन होना था। सामान्य प्रशासन से अनुमति मांगी जिसमें तथागत बुद्ध की प्रतिमाएँ आ रही थी। निशा बांगरे के मुताबिक उसी दिन उनके गृह, अ, घर में गृह प्रवेश था, उसके लिए छुट्टी के लिए भी अनुमति मांगी, लेकिन न कार्यक्रम में भाग लेने की और न छुट्टी की अनुमति मिली। निशा बांगरे ने कहा, जब मैं अपनी धार्मिक भावनाओं को, अपने मौलिक अधिकारों को अपने ही घर के उद्घाटन में शामिल होने की अनुमति अगर मुझे नहीं मिल सकती तो यह संवैधानिक अधिकारों का हनन है और मैं अपने अधिकारों की रक्षा इस पद पर बनी रहकर नहीं कर सकती, तो मैं इस पद पर बनी रहना उचित नहीं समझती हूँ, क्योंकि मैं अधिकारों के लिए लड़कर प्राप्त नहीं कर सकती हूँ तो किसी के लिए भी नहीं कर पाऊंगी। उधर शिवराज सरकार उन्हें घेरने में जुट गई है। आरोप है जिस मकान के उद्घाटन के लिए छुट्टी मांग रही थी वह अभी पूरा भी नहीं हुआ है। वहीं बड़े पैमाने पर धार्मिक कार्यक्रम के लिए उन्होंने विदेशी मेहमानों को न्योता दिया था, इसकी मंजूरी प्रशासन से नहीं ली थी। ऐसे में बैतूल प्रशासन ने निशा बांगरे को सर्वधर्म सम्मेलन की अनुमति नहीं दी है। साथ ही निशा बांगरे पर भोपाल में सरकारी आवास नहीं खाली करने का भी आरोप लगा है। उधर कई तरह के आरोपों से घिरने के बाद निशा बांगरे ने एक वीडियो जारी कर आरोपों पर सफाई दी है। उन्होंने कहा कि भोपाल से मेरा ट्रांसफर छतरपुर जब हुआ था तो मुझे चार महीने तक मकान नहीं मिला। मकान नहीं मिलने की वजह से मैं रेस्ट हाउस में रहती थी। अब मकान मिल गया था तो मैं वहां से सामान लाने की तैयारी कर रही थी। पुरानी नोटिस को जारी कर मेरे खिलाफ षड्यंत्र किया जा रहा है। चर्चा यह भी है कि निशा बांगरे चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही हैं। फिलहाल इस मामले में शिवराज चौहान सरकार को घेरने का मौका कांग्रेस के कमलनाथ को दे दिया है। अब बात होगी योगी राज के उत्तर प्रदेश की। यहाँ भी एक पीसीएस महिला अधिकारी चर्चा के केंद्र बिंदु में है। दरअसल प्रतापगढ़ के पंचायत राज विभाग में सफाई कर्मी के पद पर तैनात आलोक मौर्य की शादी ज्योति मौर्य से हुई थी। शादी के बाद आलोक मौर्य ने अपनी पत्नी ज्योति को पढ़ाने में पूरी ताकत लगाई, जिसके बाद ज्योति का चयन पीसीएस में हो गया। दोनों की जिंदगी में खुशहाली के रूप में दो जुड़वा बेटियां आईं। ज्योति मौर्य SDM बनने के बाद अपने सफाई कर्मचारी पद से दूर होने लगी और पति के बजाय होमगार्ड के कमांडेंट मनीष से प्रेम की पैंगे बढ़ाने लगी। ज्योति मौर्य के पति आलोक मौर्य ने जब विरोध करना शुरू किया तो अफसर पत्नी ज्योति मौर्य ने पावर दिखाना शुरू कर दिया। पति आलोक रोता बिलखता सरकार के हर दरवाजे पर न्याय की गुहार लगाता रहा, लेकिन उसकी एक न सुनी गई। उल्टे आलोक के विरुद्ध मुकदमे दर्ज होने शुरू हो गए। ज्योति मौर्य मौजूदा समय में बरेली की एक चीनी मिल के जीएम पद पर तैनात हैं। दो बच्चों की मां महिला अधिकारी ज्योति मौर्य के कारनामों को बेनकाब करने वाले पति आलोक मौर्य के आरोप इन दिनों सुर्खियों में हैं। यूपी में ज्योति मौर्य का किस्सा नौकरशाही में चर्चा का विषय है। हर कोई इसको लेकर अपनी तरह की राय रख रहा है। इस खबर पर आपकी राय क्या है, हमें कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा।
J S Singh institute of pharmacy, Parasarai, Dhondi, Laharpur road, sitapur. सत्र 2023-24 के लिए प्रवेश प्रारंभ। D pharm, B pharm, PG diploma in journalism and mass communication, PG diploma in computer application. खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye india.